डंडे के बाद अब हाथ में त्रिशूल लेकर बर्दवान दुर्गापुर लोकसभा सीट से BJP उम्मीदवार Dilip Ghosh चुनाव प्रचार के लिए निकले। रविवार को बर्दवान में शिव मंदिर में पूजा करने के बाद Dilip Ghosh अनोखे अंदाज में नजर आए। दरअसल उनके हाथों में त्रिशूल था और उन्होंने दावा किया कि आत्मरक्षा के लिए नहीं बल्कि देश की रक्षा के लिए हाथों में त्रिशूल उठाया है। वहीं तृणमूल कांग्रेस ने Dilip Ghosh पर कटाक्ष करते हुए इस मामले को लेकर चुनाव आयोग से शिकायत करने की बात कही है। कुछ दिन पहले ही Dilip Ghosh दुर्गापुर में हाथ में डंडा लेकर मॉर्निंग वॉक के लिए निकले थे। इस तरह से देखा जाए तो Dilip Ghosh कभी अपने बयान को लेकर तो कभी अपने अनोखे अंदाज को लेकर चर्चा में रहते हैं। बताया जाता है कि रविवार की सुबह Dilip Ghosh मॉर्निंग वॉक के लिए निकले थे। मॉर्निंग वॉक करने के बाद वे शिव मंदिर में गए, जहां उन्होंने भगवान शिव का जलाभिषेक किया। इस दौरान देखा गया कि BJP प्रत्याशी Dilip Ghosh ने हाथों में त्रिशूल उठा रखा था। बाद में जब मीडिया कर्मियों ने Dilip Ghosh से जानना चाहा कि उन्होंने हाथों में त्रिशूल क्यों उठाया है, तो उन्होंने जवाब दिया कि जब जब दुनिया में बुरी ताकतें और पाप बढ़ा है, तब तक भोले बाबा ने त्रिशूल उठाया है और नृत्य तांडव किया है। मेरे कुल देवता भगवान शिव है, उनकी प्रेरणा से हम स्वच्छ भारत और स्वच्छ राजनीति बनाना चाहते हैं। हाथों में त्रिशूल घुमाते हुए Dilip Ghosh ने कहा कि आत्मरक्षा नहीं बल्कि देश की रक्षा के लिए उन्होंने हाथों में त्रिशूल उठाया है। शिव मंदिर में पूजा करने के बाद Dilip Ghosh सर्वमंगला मंदिर भी गए और वहां भी पूजा की। इसके बाद बाजार में जाकर उन्होंने जनसंपर्क अभियान चलाया। Bureau report, PUBLIC TIMES.
আপনার বাড়ি অথবা অফিসটিকে সুসজ্জিত করার জন্য আপনার পাশে আছে শুধুমাত্র luxury home furniture and decor. এখানে পেয়ে যাবেন bed, wardrobe, dressing table, sofa cum bed, dining set, যে কোনো ধরনের office furniture, multipurpose cabinet, interior decoration থাকছে ফাইভ ইয়ার্স ওয়ারেন্টি। এছাড়াও ইএমআই ফেসিলিটিস এবং up to fifty percent discount. আমাদের ঠিকানা luxury home furniture and decor, NSB road, তার বাংলার Raniganj, first floor, Gourhari apartment, opposite HDFC bank. Mobile number double nine double three double seven six two double five এবং nine three seven eight two nine three five seven zero.